Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. तो fluid mechanics हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं क्लास 11th और NEET की प्रिपरेशन के अंडर। यह है चैप्टर 10 क्लास 11th physics का, जिसका नाम एनसीईआरटी में है mechanical properties of fluids. Fluids के बारे में सब कुछ हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। क्लास 11th और NEET की प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और इस पूरी सीरीज के दौरान, चाहे ये चैप्टर हो चाहे कोई और चैप्टर हो, आप जानते हैं कि आप NEET की प्रिपरेशन की डिफरेंट डिफरेंट बुक्स जीत सकते हो। Fluid mechanics चैप्टर के थ्रू आपको दी जाएंगी NEET प्रिपरेशन की तीन बुक्स, तीन स्टूडेंट सेलेक्ट करके। डीसी पांडे प्रिपरेशन के लिए आप जानते हो बहुत अच्छी बुक है, NEET गाइड, और तीसरे स्टूडेंट को दी जाएगी बुक NEET चैंपियन। आपको करना क्या है कि fluid mechanics की पूरी सीरीज में जितने भी वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूं पूरे टॉपिक के, पूरे चैप्टर के, उन सब पे आपको कमेंट करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, फर्स्ट फरवरी डेट डिसाइड की गई है क्योंकि जनवरी जनवरी में ये चैप्टर चलेगा। जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो फर्स्ट फरवरी को इन सारे वीडियोस में से जितने भी बच्चों ने कमेंट किए होंगे, तीन रैंडम तीन रैंडम वीडियोस पिक करके उनमें से तीन स्टूडेंट्स को चूज किया जाएगा और उनको दे दी जाएगी एक एक बुक की हार्ड कॉपी। समझ आ गया बच्चों आपको? और और भी बहुत सारे गिव अवेज इस चैनल पे चल रहे हैं, तो और जितने भी आगे वीडियोस अपलोड होने वाले हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स जो हैं बच्चों को देने की कोशिश की जाएगी। काफ़ी बच्चे कमेंट करके डायरेक्ट बुक के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मैं बिल्कुल आपको देना चाहता हूं बुक बच्चों पर। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स और मेल्स आते हैं, तो मैंने ये डिसाइड किया है कि जितने भी बच्चे कमेंट कर रहे हैं रैंडमली उनमें से मैं पिक कर लूंगा स्टूडेंट और उसको बुक दे दी जाएगी उसका एड्रेस लेके। आप वेट करते रहिए, बहुत ही जल्दी गिव अवेज वीडियोस बीच बीच में अपलोड होते रहेंगे। जिन बच्चों ने इन वीडियोस पे कमेंट किया उनमें से स्टूडेंट को चूज कर लिया जाएगा। तो शुरू करते हैं बच्चों, मेजरमेंट ऑफ प्रेशर। तो प्रेशर के बारे में हमने कल के लेक्चर में काफी कुछ पढ़ लिया है। अब हम बात करते हैं कि प्रेशर को मेजर किया कैसे जाता है। प्रेशर को मेजर करने के लिए दो इंस्ट्रूमेंट्स हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, दो डिवाइस हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। पहला है barometer. Barometer barometer यूज होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। टॉरिसिली नाम के साइंटिस्ट ने सबसे पहले barometer बनाया था और उसकी मदद से एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू निकाली थी। टॉरिसिली ने क्या किया मैं आपको पहले ये बताता हूं, फिर मॉडर्न बैरोमीटर्स जो हैं उनका डिजाइन कैसा होता है वो मैं आपको बताता हूं। टॉरिसिली ने एक कंटेनर में लिक्विड लिया मरकरी। मरकरी ही क्यों लिया टॉरिसिली ने, कोई और लिक्विड क्यों नहीं लिया, इसका रीजन मैं अभी आपको बताता हूं। तो उसने इस एक कंटेनर में मरकरी लिया, ठीक है, और कंटेनर में मरकरी लेने के साथ उसने एक लॉन्ग ट्यूब में भी मरकरी लिया, लॉन्ग ट्यूब में, और उस लॉन्ग ट्यूब को जो ऊपर से बंद थी उसको उसने कंटेनर में इन्वर्ट कर दिया, ऐसे उल्टा, ठीक है, ऐसे कंटेनर में इन्वर्ट कर दिया। तो ऑब्वियस है कि इस ट्यूब के अंदर जो मरकरी था वो कंटेनर में गया और कंटेनर में जो मरकरी का लेवल था वो बढ़ने लगा। कंटेनर में मरकरी का जो लेवल था वो बढ़ने लगा, लेकिन थोड़ी देर बाद वो लेवल बढ़ना रुक गया। थोड़ी देर बाद वो लेवल बढ़ना रुक गया। वो तब रुका जब इस लेवल में, कंटेनर में जो मरकरी का लेवल है और ट्यूब में जो मरकरी का लेवल है, इन दोनों के बीच में जो हाइट का डिफरेंस रहा वो 76 सेंटीमीटर रहा। समझ रहे हो ना आप? अभी मैं आपको पूरे रीजन बताऊंगा, पहले आप एक्सपेरिमेंट को समझ लो। एक कंटेनर में मरकरी लिया गया, फिर एक ट्यूब में मरकरी लिया गया और उस ट्यूब को कंटेनर में उल्टा कर दिया गया। उल्टा करने से क्या होगा? ऑब्वियसली ट्यूब का जो मरकरी है वो कंटेनर में जाएगा। कंटेनर में अगर वो जाएगा तो कंटेनर में जो मरकरी था उसका लेवल बढ़ेगा, है ना, ये इधर से ऊपर आने लगेगा। तो क्या ये हमेशा के लिए होता है कि पूरा का पूरा ये ट्यूब खाली हो जाएगा और इसका मरकरी जो है वो कंटेनर में आ जाएगा? नहीं, ऐसा देखा गया कि कंटेनर में जो मरकरी है उसका लेवल बढ़ना बंद हो गया जब इन दोनों के बीच में डिफरेंस हो गया 76 सेंटीमीटर। अब ऐसा क्यों हुआ? तो इसकी एक्सप्लेनेशन ये है कि क्योंकि यहां पर एटमॉस्फेयर है, यहां पर एटमॉस्फेयर है और उस एटमॉस्फेयर का प्रेशर ऊपर से नीचे लग रहा है, है ना। जब तक, अच्छा इस, इसको रोकेगा कौन भाई? एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऊपर से लग रहा है, जब तक नीचे वाली ये जो फोर्स है, ये नीचे वाली फोर्स किसकी है? ये जो वेट है मरकरी का, ये इसको पुश कर रहा है, जिसकी वजह से यहां से ये ऊपर पुश हो रहा है, है ना। जो मरकरी का वेट है ये नीचे आ रहा है, तो उसकी वजह से ये फोर्स जो है इसको ऊपर पुश कर रही है। जब तक ये फोर्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर की फोर्स से ज्यादा है तब तक तो कंटेनर में जो मरकरी है वो ऊपर जाता रहेगा। एक टाइम के बाद क्या होगा कि ये कम हो जाएगा, है ना। इस ट्यूब में जो मरकरी है नीचे आ रहा है ना धीरे धीरे लेवल, तो इस ट्यूब में मरकरी का जो अमाउंट है वो कम हो जाएगा, तो उसका वेट उतना नहीं हो पाएगा कि वो उतना पुश कर सके। धीरे धीरे इसकी जो पुश करने की फोर्स है, क्योंकि इसका वेट कम होता जा रहा है, वो भी कम होती जा रही है। एक टाइम आएगा ये तब तक ही ऊपर यहां पे जाएगा जब तक ये फोर्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज्यादा है। जैसे ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हुआ ये वाला प्रेशर, तब ये बढ़ना लेवल रुक जाएगा। और ऐसा तब हो रहा है जब 76 सेंटीमीटर का डिफरेंस आ रहा है। हमेशा ऐसा तब होता है जब मरकरी में इस लेवल में और इस लेवल में 76 सेंटीमीटर का डिफरेंस आ रहा है। अब क्योंकि कल के लेक्चर में आपको बताया था कि एक लिक्विड जब इक्विलिब्रियम में होता है तो हर डेप्थ पे प्रेशर क्या रहता है, सेम रहता है, है ना। तो जितना प्रेशर यहां होगा उतना ही यहां होगा, इसको हटा दें थोड़ा सा, इसको हटा देते हैं, साफ सफाई कर देते हैं थोड़ी सी। सो, <clears throat> ये है ना मरकरी, इसमें इक्विलिब्रियम में सेम डेप्थ पे प्रेशर क्या रहता है, सेम रहता है। तो इस पॉइंट पे जो प्रेशर है, ठीक इस पॉइंट पे सरफेस पे, वो तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है पीए। तो ऑब्वियसली यहां पर भी जो प्रेशर होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही तो होगा। अदरवाइज अगर इन दोनों में प्रेशर डिफरेंस होता, इन दोनों पॉइंट्स में प्रेशर डिफरेंस होता, यहां प्रेशर ज्यादा होता यहां कम होता, तो इक्विलिब्रियम आता ही क्यों? अगर लिक्विड इक्विलिब्रियम में आ गया है, तो अब पिछले लेक्चर में आपको बताया, अगर लिक्विड इक्विलिब्रियम में आ गया है तो हर डेप्थ पे प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। इसका मतलब है कि 76 सेंटीमीटर मरकरी कॉलम की डेप्थ पे जो प्रेशर है वही वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है। So one atmospheric pressure is equal to 76 centimetre of mercury column, है ना। ये कल भी आपको बताया था। अब देखो, अगर कोई और लिक्विड भी लेते, मरकरी के अलावा कोई भी और लिक्विड लेते, तो कहीं ना कहीं पे उसका भी तो कॉलम लेंथ का, उसके भी तो कॉलम की इतनी लेंथ आई जाती ना कि उसका प्रेशर यहां पर वन एटीएम के बराबर हो जाता। तो हमने मरकरी ही क्यों लिया, है ना। आप कोई और लिक्विड लेते, ये फंडा तो उस पर भी चलता, तो वो भी कहीं ना कहीं पे रुक जाता जब यहां पे प्रेशर वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता। तो मरकरी ही क्यों लिया जाता है? अब तो नहीं लिया जाता खैर टू थाउजेंड सेवन के बाद, क्योंकि बहुत टॉक्सिक इफेक्ट्स हैं इसके, लिक्विड बदल दिया गया, बट एक काफी कई सौ सालों से मरकरी ही इसमें यूज हो रहा था। तो मरकरी क्यों लिया गया? बिकॉज मरकरी की डेंसिटी ज्यादा होती है। मरकरी की डेंसिटी ज्यादा होने से अगर, अगर आपको इसमें लेस डेंस लिक्विड लोगे तो आपको उसका बहुत लंबा कॉलम लगाना पड़ेगा ना। मरकरी की डेंसिटी कम होने की वजह से कम हाइट के कॉलम में ही उसका प्रेशर वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो गया। अगर आप वाटर लेते हो तो वाटर का 10 मीटर लंबा आपको कॉलम लेना पड़ता है, तब यहां पे वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर प्रेशर बनता है, which is practically not possible. तो मरकरी इसलिए लिया गया है क्योंकि इसकी डेंसिटी ऐसी है कि परफेक्ट साइज का barometer बनाया जा सके, ठीक है। अच्छा, मॉडर्न डे बैरोमीटर्स में क्या रहता है? मॉडर्न डे बैरोमीटर्स में ये ट्यूब रहती है, यहां पर एक कंटेनर होता है गोल सा छोटा सा, और उसमें भी मरकरी रहता है, ट्यूब में भी मरकरी रहता है। अगर बाहर आप प्रेशर कम कर दोगे तो ट्यूब में मरकरी नीचे आ जाएगा, अगर आप बाहर प्रेशर बढ़ा दोगे तो ट्यूब में मरकरी ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे उसके स्केल लगा रहता है, वहां से वो हम मरकरी के लेवल से हमको बताता रहता है कि अगर मरकरी इतने लेवल पे तो इतना एटमॉस-, इतना प्रेशर होगा, इतने लेवल पे तो इतना प्रेशर होगा, है ना। आप सोचो, आप सोचो अगर आप इसको एक ऐसी जगह पर ले गए हो जहां प्रेशर कम है, अब प्रेशर कम है तो नीचे वाला प्रेशर फिर इसको ऊपर धक्का मारेगा, इधर से ये नीचे आएगा तो इधर से ये सॉरी ऊपर जाएगा मरकरी का लेवल, तो इधर से ये नीचे आएगा, तो कम प्रेशर वाली जगह पर ये नीचे चला जाता है लेवल, ट्यूब के अंदर जो मरकरी का लेवल है। ज्यादा अगर बाहर प्रेशर है तो ऊपर चला जाता है, माउंटेन्स वगैरह में लेके जाओगे तो नीचे चला जाएगा।
ठीक है, समझ में आई बात? तो यहां से एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू मिल गई। वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है? 76 सेंटीमीटर ऑफ मरकरी कॉलम, यानी अगर मैं फॉर्मूला लगाऊं एच रो जी, तो एच हो गया 76 बाय 100 ऐसा यूनिट्स में। Rho of mercury is 13.6 into ten raise to power three into G 9.8। इसको सॉल्व करके हमें वैल्यू मिली है 101325 पास्कल, यानी newton per metre square. So this value is one atmospheric pressure. तो यहां से हमने वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर निकाला है। अब अगर मैं इसको माउंटेन पे ले गया हूं, वहां पे इसका लेवल थोड़ा सा घट जाएगा। वहां पे अगर ये हाइट रह गई है सपोज 70 सेंटीमीटर, तो 70 यहां पे हम लोग पुट करके निकाल लेंगे कि उस माउंटेन पे प्रेशर कितना है। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर निकालने के लिए ये यंत्र यूज होता है, इसको बोलते हैं barometer. अगर barometer की ट्यूब वर्टिकल ना हो तब भी ये जो हाइट है ये वर्टिकल ही लेनी है, आपको कल के लेक्चर में बताया था। अगर ये ट्यूब ऐसी डाल दी इसने barometer की, barometer की जो ट्यूब है बोल रहा है कि मान लो ऐसे है, ये इंक्लाइंड है, ये मरकरी है इसके अंदर, और बोल रहा है मान लो ये इंक्लाइंड है 30 डिग्री पे, तो बताओ फिर इसमें मरकरी की हाइट कितनी होगी? तो vertical height should be 76 ना, तभी तो इतना प्रेशर बैठेगा बेस पे। Mercury height, vertical height should be 76, and if vertical height is 76 तो मरकरी यहां तक होगा। तो कह रहा है बताओ कि ट्यूब में कितनी लेंथ तक मरकरी है। तो आप सिंपल ट्रिग्नोमेट्री लगा के बता सकते हो कि इस ट्यूब में डबल लेंथ पे होगा मरकरी, यानी 76 का डबल। कैसे? आप साइन थीटा लगाओ, 76 by L is sine 120, 120 नहीं सॉरी 30, 120 क्यों लिख दिया, साइन 30 है ना, साइन 30 होता है हाफ, तो एल हो गया, ये हाफ यहां पे रखा, 2 इधर मल्टीप्लाई हो गया, एल हो गया 76 बाई 2 यानी कि 152 सेंटीमीटर। अगर आप ट्यूब को 30 डिग्री पे ऐसे टिल्ट कर दो तो 152 सेंटीमीटर तक मरकरी चढ़ जाएगा ट्यूब के अंदर। ठीक, दूसरा यंत्र है प्रेशर को नापने का, उसको बोलते हैं manometer. Manometer, manometer it is used to measure the pressure of a gas inside a container. It is used to measure pressure of a gas in a container और चैम्बर। ठीक है, ये कैसे काम करता है, ये कैसे काम करता है? मान लो यहां पर आपके पास एक चैम्बर है, कंटेनर है, कुछ भी है जिसके अंदर एक गैस है। ठीक है, इस गैस का आपने प्रेशर नापना है, तो गैस का किसी कंटेनर के अंदर क्या प्रेशर है उसको नापने के लिए हम लोग यूज करते हैं manometer. तो इसके अंदर एक गैस है, इस गैस का प्रेशर हम कैसे नापें? Manometer क्या है, यहां से आप एक यू ट्यूब कनेक्ट कर दो ऐसे ऐसे, ठीक है, और इस यू ट्यूब में रख दो मरकरी। इसका ये वाला एंड ओपन है, इसको बोलते हैं ओपन एंड manometer, ठीक है, ये वाला एंड ओपन है। तो यहाँ पे आप इस, इस ट्यूब के अंदर आप एक लिक्विड रख दो कोई सा भी, बट जनरली इसके अंदर भी क्या होता है, मरकरी होता है। अब क्या होगा, अगर तो इस कंटेनर में गैस नहीं है तो कहीं से कोई प्रेशर नहीं आ रहा है, मरकरी में दोनों तरफ का जो लेवल है वो सेम होगा। लेकिन जैसे ही यहां पर प्रेशर आया, ये गैस का प्रेशर इसको धक्का मारेगा इधर, है ना, ये गैस का जो प्रेशर है इसको इधर धक्का मारेगा, जिससे मरकरी जो है इस प्रेशर की वजह से इधर से नीचे चला जाएगा और उधर से ऊपर चला जाएगा। मान लो यहां पर इतना लेवल आ गया, यहां इतना लेवल आ गया, ठीक है। और यहां पे हम बताता हूं, इसको रंग भर दे जरा हम, यहां पे हम एक स्केल लगा देते हैं, यहां पर एक स्केल लगा देते हैं, बिकॉज हमें यहां से लेवल्स मेजर करने होते हैं, लेवल नॉट लेवल्स। यहाँ पे एक स्केल लगा रहता है, है ना। तो आपने ये देखना है कि ये कितना डिफरेंस आया दोनों लिम्स में, मरकरी या जो भी लिक्विड है इसके अंदर उसके लेवल में इतना डिफरेंस आया, मान लो एच, है ना। और गैस का जो प्रेशर है यहाँ पे वो है पीजी, प्रेशर ऑफ गैस। यहाँ पर क्या होगा, बिकॉज ये ओपन है तो यहाँ पर क्या होगा, पीए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब यहाँ पे इक्विलिब्रियम सेट हो गया, हम देख रहे हैं कि इसके बाद मरकरी का लेवल इधर से और ऊपर नहीं जा रहा, एक इक्विलिब्रियम आ गया। अगर इक्विलिब्रियम आ गया है तो सेम डेप्थ पे प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। सेम डेप्थ लग रही है, ये सेम डेप्थ तो नहीं लग रही है, एक मिनट, यहाँ से ऐसे सीधा, है ना, सेम डेप्थ पे यहाँ पे और यहाँ पे प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। इक्विलिब्रियम में लिक्विड के सेम डेप्थ पे प्रेशर क्या होता है, सेम होता है। तो यहाँ पे प्रेशर और यहाँ पे प्रेशर सेम होगा। तो प्रेशर ऑफ गैस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है प्रेशर ऑफ गैस। और यहाँ पे किस किस का प्रेशर है, एक तो यहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, प्लस यहां तक एच डेप्थ पे इस लिक्विड का जो प्रेशर है यानी एच रो जी, मान लेते हैं लिक्विड की डेंसिटी है रो। तो इस फॉर्मूले से P A plus H rho g करके हम निकाल सकते हैं इस चैम्बर में गैस का प्रेशर। फॉर एग्जाम्पल मान लो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है, मान लो क्वेश्चन में आपको ये क्वेश्चन बना के दिया हुआ है और यहां पे ये लिखा हुआ है कि ये डिफरेंस है 20 सेंटीमीटर, ठीक है, और एक इमेजिनरी लिक्विड इसमें बोला है जिसकी डेंसिटी है सपोज 950 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है, कोई सा भी लिक्विड, मरकरी होता है वैसे तो, बट कोई सा भी लिक्विड मान लो इसने यहां पर दिया है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर की आपको वैल्यू पता है। तो कह रहा है बताओ इस चैम्बर में जो गैस है उसका प्रेशर क्या होगा। तो उस गैस का प्रेशर पीजी क्या होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर 101325 प्लस कितना हाइट पे है, 20 सेंटीमीटर के हाइट पे, तो 20 by hundred into rho, rho is 950 into g 10। तो ये ठीक है, जीरो से जीरो कटा, ये जीरो से जीरो कटा, तो ये बचा 95 into two, one ninety, nineteen hundred, one zero one three two five plus nineteen hundred is five two one zero, ये pascal newton per metre square. तो इस तरीके से गैस का प्रेशर निकाल सकते हैं हम किसी भी चैम्बर के अंदर। तो ये दो तरीके हैं प्रेशर को मेजर करने के लिए, barometer और manometer. इस पे बेस्ड इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। नीट में काफी सालों से इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आया, बट क्लास 11th के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर क्वेश्चन नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं कि आ नहीं सकता, नीट के syllabus में है, आपको करना पड़ेगा। एस एल अरोड़ा, प्रदीप, सारी बुक्स में इनके ऊपर आपको एक्सरसाइज मिल जाएगी barometer और manometer के ऊपर। उस एक्सरसाइज को प्रैक्टिस कर लेना, उसमें सारे इसी तरह के क्वेश्चंस हैं। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।